मैनेजमेंट से आगे बढ़ा जाए। और अच्छा मैं आगे बढ़ूं उससे पहले वो चार का चौका का टीजर दे देता हूं आपको, उसके बाद आज के वो क्या चल रहा है पे चला जाएगा, ताकि इस बीच चार का चौका रेडी हो जाए, एक्सपर्ट्स रेडी हो अपने बेहतरीन पिक्स के साथ। डॉक्टर साहब दिखाइएगा सस्ता ऑप्शन। मानस आज आपके पास आऊंगा, एक बढ़िया सा ट्रेड आइडेंटिफाई करके रखिएगा, पांच सात मिनट में आता हूं आपके पास। एफएनओ सुपरस्टार के लिए रचना जी भोपाल आने वाले हैं हम लोग, और चार्ट का चमत्कार सावंत साहब देंगे आपको। मिड कैप फंडा मयूरेश एक सोच के रखिएगा, आपने एक बढ़िया जिंदल सॉ तो ऑलरेडी हाईलाइट कर रखा है, एक और बढ़िया सी पिक के लिए आप तैयार रहिए। और लाइए भाई स्क्रीन्स पे जरा च-, क्या चल रहा है का स्टिंग। मनीषा आपको स्टूडियोज में इस समय रेडी नजर आएंगी। हमने जब ये स्टिंग बनाया था हमने कहा था क्या चल रिया है, <laughs> वो माने नहीं ये लोग, तो क्या चल रहा पे रुक गई है कहानी। <laughs> लेकिन आज क्या चल रहा है, मेटल छप्पर फाड़ के चल रहा है। सिर्फ वायदा की स्टॉक्स गिनाता हूं, कैश में जाता ही नहीं हूं। नालको एफएनओ का टॉप गेनर सेवन परसेंट का मूव, सेल पांच परसेंट उछाल के साथ ट्रेड करता हुआ, वेदांता, जेएसपीएल सब के सब टॉप फाइव गेनर्स की लिस्ट में शुमार। इस तरह से मेटल्स का आउट परफॉर्मेंस आज के सेशन में कंटिन्यू होता हुआ। ऐसे में चल क्या रहा है, क्या इन सब की कीमतें ग्लोबली बहुत भाग रही हैं? रीजन क्या है इस तरह की तेजी का?
एब्सोल्युटली आशीष, अगर आप इंटरनेशनल मार्केट्स में देखें तो कॉपर के समेत समेत सभी मेटल्स में हमने अप्रैल एक बहुत स्ट्रॉन्ग महीने की तरह से देखा था और बाजार को लग रहा था कि शायद मई का महीना आपके लिए कुछ कंसोलिडेशन लेकर आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जो अप्रैल की तेजी थी मई की तेजी उसके ऊपर बिल्डअप करती हुई नजर आ रही है। और अगर आप अंडरलाइंग कमोडिटीज को देखें तो अभी भी चार्टिस्ट का मानना है कि ये ओवरबॉट पोजिशन में नहीं है। ऑफकोर्स सिंगल लाइन में नहीं जाएगा, छोटी मोटी यहाँ पर आप हेल्दी करेक्शन आता हुआ देखेंगे, लेकिन तेजी अब भी यहाँ पर बरकरार है। अगर कॉपर की ही बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में हमने इसे दो साल के हाइज पर देखा है, भारतीय बाजारों पे ये नियर ऑल टाइम हाइज पर है। अगर आप सीएमई और एलएमई देखें तो यहाँ पर भी तीन सौ डॉलर का हम प्रीमियम के साथ कारोबार होता हुआ देख रहे हैं। यहाँ पर तीन चार वजहें हैं जिसका हमने सपोर्ट आता हुआ देखा है। इमीडिएट डिमांड तो ठीक है बढ़ी रही है, वो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो तेज़ी है वो फॉरवर्ड लुकिंग डिमांड को लेकर है कि आगे जाकर जो कन्वेंशनल, अ, सेक्टर्स हैं वहाँ पे तो मांग रहेगी, जैसे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है, आपकी केबलिंग है, आपकी इलेक्ट्रिसिटी है, लेकिन इसके अलावा आप सोलर देखिए, ईवी देखिए, एआई देखिए, डेटा सेंटर्स देखिए, मेन फ्रेम्स देखिए, यहाँ पर डिमांड काफ़ी स्ट्रांगली बढ़ती हुई नजर आ रही है। और बाजार ये कैलकुलेशन लेकर चल रहा है कि आज के बाद दो हज़ार सत्ताईस, दो हज़ार तीस में जिस तरह की डिमांड निकल के आएगी, क्या वैसी सप्लाई होगी? तो शायद नहीं, आ, क्योंकि माइन जब शुरू होती है वो तब होती है जब आपके पास मेटल आपको इतना प्रॉफिट दे रहा हो, जो कि हमने पिछले कई सालों में आता हुआ नहीं देखा। तो कोई भी नई माइन अगर आज भी शुरू होती है तो उसका प्रोडक्ट ऑनलाइन आते आते आठ से दस साल लग जाते हैं।
इसलिए हम बात कर रहे थे कि जिस तरह से बीएचपी और एंग्लो अमेरिकन में यहाँ पर वो डील की बात चल रही थी, तो आप एमएनए एक्टिविटीज होता हुआ देखेंगे, नए प्रोजेक्ट्स शायद उतना नहीं होता हुआ देखेंगे। जहां तक कॉपर की बात है, अगर पिछले एक महीने की बात की जाए तो हमने करीब करीब 20% की गिरावट यहाँ पर इन्वेंट्रीज में देखी है, यानी कि लोग इस लेवल पे भी कॉपर खरीद के वेयर हाउसेज में रख रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि आगे जाकर और महंगा ये हो सकता है। एंड सिर्फ कॉपर ही नहीं है, बाकी सारे मेटल्स में तेजी है। जैसे आपने कहा स्टील में हमने एक पॉजिटिव ट्रेंड्स बनता हुआ देखा है, लेकिन जिंक यहाँ पर 12 महीने के हाइज पर है, एल्यूमिनियम 15 महीने के हाइज पर है, लेड और टिन की भी बात की जाए तो 20 से 24 महीने के हाइज पर ये कारोबार कर रहे हैं। एक लेटेस्ट ट्रिगर जो बाजार में आया वो ये था कि चाइना ने 1 ट्रिलियन युआन का यहाँ पर बॉन्ड इशू किया है। तो क्लियरली अपने मार्केट्स को, अपने प्रॉपर्टी सेक्टर को सपोर्ट करने के लिए चाइना भी यहाँ पर काफी कुछ कर रहा है। तो ये सभी फैक्टर्स हैं, चाहे वो माइंस को ले लें, आप स्मेल्टर्स ले लें, फ्रेट रेट्स हाई हैं, तो आप जिस तरफ भी देखिए ये एक फुल रेसिपी है कि मेटल प्राइसेस में यहाँ पर सपोर्ट बरकरार है।
भाई साहब ये है रीजन क्यों मेटल्स इस तरह से तगड़ी मजबूती के साथ ट्रेड करते हुए इस महीने ही metal index पांच परसेंट का उछाल और आज one of the top performing sectors के तौर पे ये देखिए पौने तीन परसेंट तो आज ही मजबूती। खैर मेटल के कई सारे स्टॉक्स तो एक्सपर्ट्स ने पहले ही रिकमेंड कर दिए, हिंदुस्तान कॉपर, जिंदल सौ, वीरू ने जेएसडब्ल्यू स्टील पे चर्चा कर ली, पर क्योंकि सावंत साहब आपके रडार पे मेटल्स थे तो एक मैं आता हूं थोड़ी देर में आपके पास, ये metal index को जरा स्टडी करके बताओ क्या लग रहा है। बाकी इंडिविजुअल स्टॉक्स तो अपन बातचीत करते रहते हैं। अच्छा, इस बीच एक और पॉकेट है, अब वो मेटल जैसा आउट परफॉर्मेंस तो नहीं है लेकिन आज सुबह से हरकत में है, वो है डिफेंस स्टॉक्स। दो सरकार।